Hello, welcome back to the Basifat's Biology channel. Please subscribe the channel, give likes, give comments and don't forget to press the bell icon. अब तक जो टॉपिक हमने स्टार्ट किया हुआ जिसका नाम है रेस्पिरेशन एंड सर्कुलेशन, जिसमें हमने starting video, uh, exchange of gases in plants and animals को देखे। उसके बाद हमने रेस्पिरेटरी सिस्टम इन ह्यूमन कैसा होता है उसको डिस्कस किए। Then we have discuss in our last video the mechanism of respiration. आज उसी टॉपिक को हम कंटिन्यू करते इस वीडियो में देखने वाले हैं, वो है the Regulation Of Breathing and plus we are going to put a light on Respiratory Disorders. यानी हम Regulation Of Breathing कैसा होता है ये देखने वाले हैं और साथ ही कुछ रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स है जिसको हम डिस्कस करेंगे इसी वीडियो के अंदर। सो आप लास्ट तक देखिए, बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। Definitely it will be very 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 helpful for your NEET examination. चलिए let's see the respiration is under the control of nervous as well as a chemical. Dual control में है हमको नर्वस ये ब्रीदिंग का मैकेनिज्म होता है, रेस्पिरेशन का मैकेनिज्म होता है। ये एक तो नर्वस के भी कंट्रोल में है और केमिकल कंट्रोल में भी होता है। लेकिन आज हम यहाँ पर फोकस करेंगे the control under the nervous. Nervous control में देखा गया कि the mechanism of और the respiration is under the control, voluntarily control किया जाता है and plus it is autonomically. Voluntary मतलब अपने खुद के कंट्रोल में होता है, autonomic it is under the control of a nervous system. Voluntary जैसे कि हम देखते हैं कि the voluntary का जो यहाँ पर रेस्पिरेटरी सेंटर है that located into the cerebral cortex. Cerebrum के कॉर्टेक्स के अंदर एक रीजन है जहाँ पर कुछ न्यूरॉन्स है जिसके मदद से हम हमारे रिस्पायरेशन यानी ब्रीदिंग के मैकेनिज्म को अपने चाहने से हम कंट्रोल करते हैं, उसे हम कहा वॉलेंट्री। लेकिन ऑटोनोमिक जो होता है यानी इनवॉलेंट्री जो है वो इम्पल्सेस जनरेट किए जाते हैं रेस्पिरेशन के यानी इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन के, वो किया जाता है मेडुलरी रीजन में प्लस Pons के अंदर रीजन में। So there are the two centres, one is located in the medulla, इसलिए इसे मेडुलरी सेंटर का, and second is present in a pons, जिसे पॉन्टाइन कहा। मेडुलरी के अंदर हम देखने वाले हैं the dorsal respiratory group of neuron and second ventral group of neuron. Okay, medulla के अंदर हम दो देखने वाले, एक है dorsal रीजन में प्रेजेंट, दूसरा है वेंट्रल रीजन में प्रेजेंट। और पॉन्टाइन के अंदर हम देखने वाले हैं कि Pneumotaxic And Apneustic centre, ये दोनों पॉन्टाइन के और दो medulla के। ये हम डिटेल में आगे जब चैप्टर में जाएंगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, सारे नाम टेबल में क्या क्या दिया गया है। So let's see before we start that regulation कैसा किया जाता है। ह्यूमन ब्रीथ रेट के बारे में हम डिस्कस करेंगे, कैसा ब्रीथ रेट में चेंजेस, जैसा जैसा एज चेंज आएंगी वैसा वैसा ब्रीथ रेट में हमको चेंजेस देखने को मिलेगा। Let's see, एक छोटा बच्चा जो जस्ट न्यूली बॉर्न बेबी होता है उसके अंदर जो ब्रीथ रेट रहेगा that is much high, बहुत ज़्यादा होता है, that is about 44 breath per minute. अगर वही हम देखते हैं कि एक बच्चा पैदा होने के बाद कुछ महीनों का, फ्यू मंथ्स का है जिसे इन्फेंट कहते हैं, तो उसके अंदर है there is about 20 to 40 breath. देखो आप देखो 44 से वो डिक्रीज होकर 20 टू 40 ब्रीथ पर मिनट पर आ गया। Then और एज हम देखते हैं एक साल से सात साल की एज का जो बच्चा रहेगा that child, it has, it show the breathing rate again goes on decreasing 18 to 30 minutes breath per minute यहाँ हमको देखने को मिले। अगर हम फाइनली एक एडल्ट के अंदर देखते हैं तो again it goes on decreasing between twelve to twenty breath per minute, फिर कम होता गया। यह है ह्यूमन के अंदर का breath rate, normal breathing rate होता है, मैकेनिज्म होता है। सो let's see कि अब नॉर्मल जो ब्रीदिंग होती है, जैसे कि हमने ऑलरेडी स्टार्टिंग टेबल में देखे कि यहाँ पर ये जो टेबल है कि it is a normally a दो टाइप से है, वॉलेंट्री इनवॉलेंट्री, लेकिन नॉर्मली जो हम देखते हैं that is involuntary in nature, यानी ऑटोनॉमिक। इनवॉलेंट्री यहाँ पर इसको कंट्रोल किया जाता है by a part of the nervous system जिसे हम medulla as well as the pons. Medulla और Pons के अंदर इसके कंट्रोल सेंटर्स है रेगुलेशन वाला, क्योंकि हमारे इस वीडियो के टॉपिक का नाम ही है Regulation Of Breathing, यानी ब्रीदिंग को कौन कंट्रोल कर रहा है, कहां से कंट्रोल, इनवॉलेंट्री की बात, इनवॉलेंट्री के कहां पर कंट्रोल है, जिसमें से हम देखने वाले हैं ये मेडुलरी सेंटर में और पॉन्टाइन सेंटर में, ठीक है। सो let's see involuntary के बारे में, ओके, वॉलेंट्री को हम लास्ट में थोड़ा बहुत डिस्कस कर लेंगे। Then human जो कांस्टेंट स्टेडी रेस्पिरेशन का जो रेट होता है, कांस्टेंट मतलब जैसे कि अठारह से बीस, बाईस जो है कांस्टेंट होता है, उसको कंट्रोल करने वाले जो न्यूरॉन्स होते हैं, that neurons they are located in the pons, already बताया कि they are located inside the pons and they are located inside the medulla. Okay, pons और medulla के अंदर हमको ये दोनों मिलेंगे, इसीलिए इन दोनों रीजन को यहाँ पर respiratory centre का, it's clear कि रेस्पिरेशन का जो कांस्टेंट कंट्रोल करने वाले जो रीजन है जो लोकेट होते हैं Pons के अंदर है यहाँ पर एंड medulla के अंदर, just see this is the pons here ओके, यहाँ से यहाँ आप देखेंगे ये Pons वाला रीजन यहाँ पर हमने इसको डायग्रामेटिक बता रहे हैं, और उसके बाद ये मेडुलरी रीजन यहाँ पर है। तो ये है वो कंट्रोलिंग यूनिट जहाँ पर पहला है Pneumotaxic, आप चार्ट याद करिए, मेमोराइज करिए, और दूसरा Apneustic, ये हो गया Pons के अंदर। बाद में medulla के अंदर हम देखते हैं कि there are the dorsal group of neurons and there are the ventral group of neuron. ये है वो सेंटर जिसे कहते हैं respiratory centre, this are called the respiratory centres. Okay, then, uh, जो respiratory सेंटर होता है जो Pons के अंदर है और जो medulla के अंदर है, इनका काम होता है to control the rate of breathing यानी rate of respiration and also the depth of breathing, कि कितनी डेप्थ यानी कितनी, अ, वॉल्यूम एयर अंदर आएंगी और कितनी वॉल्यूम एक्सपायर किए जाएंगे, बाहर रिलीज की जाएंगी। एंड रेट मतलब कि एक मिनट में कितनी मरतबा किया जाएगा, ये डिटेल, ये, ये जो कंट्रोलिंग यूनिट रेगुलेशन वाला जोन होता है वो होता है this the Pons and the medulla. Okay, now will directly move over कि वो रेगुलेशन करने वाले जो सेंटर्स है वो कैसे होते हैं, कहाँ होते हैं, जो कि ऑलरेडी हमने आपको एक टेबुलेशन फॉर्म में बता चुके हैं। Let's see the first that we call as a dorsal group of neurons which are located in the medulla. अब देखो यहाँ पर ये एक सेक्शन है सिर्फ यहाँ पर नर्वस सिस्टम का, जिसमें हमने सेपरेट medulla को लिया हुआ है और ऊपर का Pons है। सी यहाँ से लेकर यहाँ तक ये Pons वाला रीजन है और यहाँ से लेकर यहाँ तक ये मेडुलरी रीजन है। सी तो ये लोकेशन का है, dorsal मतलब कहाँ, जस्ट सी dorsal रीजन किसे कहेंगे, जो पीठ वाला जो पार्ट है, गर्दन का पीठ वाला यहाँ पर ये साइड का, जिसे dorsal कहा जाएगा। और उसी के जैसे कि अभी आ गया dorsal, ये पीछे का ये आ गया dorsal और उसके सामने आ गया वेंट्रल। तो डॉर्सली, डॉर्सली यहाँ पर यानी पीछे की तरफ ग्रुप ऑफ न्यूरॉन्स पाए गए ये वाले, जैसे कि आप यहाँ see this one are the dorsal one, ये dorsal respiratory neurons है जिसका काम होता है टू कंट्रोल द इंस्पिरेशन। ये एक इंस्पिरेटरी सेंटर, यानी यहां पर ये कंट्रोल क्या कर रहा है, the mechanism of inspiration. Breathing दो हिस्सों से कंप्लीट होती है, एक होता है इंस्पिरेशन और सेकंड होता है एक्सपिरेशन। तो ये जो सेंटर है जो dorsal of medulla oblongata में प्रेजेंट है, जिसका काम होता है to control the mechanism of inspiration. Is it clear? ये इंस्पिरेशन को कंट्रोल करने वाला होता है। Then, uh, dorsal के बाद हम जाते हैं वेंट्रल में। वेंट्रली यानी medulla ऑब्लोंगेटा के वेंट्रल पोजीशन में there is another center. See you can see here, this is another center. ये जो सेंटर है इसे कहते हैं ventrolateral neurons which are located into the medulla. They control the expiration as well as inspiration. ये दोनों को कंट्रोल करने वाला सेंटर होता है ये वाला।
ये ओके, फर्स्ट वाला कौन सा था? ये था dorsal, और ये आ गया यहाँ पर वेंट्रल। तो ये वेंट्रल वाला है, ये कंट्रोल करता है expiration as well as inspiration, ये दोनों को कंट्रोल करने वाला सेंटर है यहाँ पर। कहाँ पर है ये? वेंट्रल ऑफ medulla oblongata, ठीक है। नाउ अब ये हो गया, आ, medulla के अंदर के दो कंट्रोल करने वाले respiratory centre. Now we are moving toward the pons. Pons के अंदर कैसा क्या है, कौन से है? Pons is having the pneumotaxic centre. ये देखिए, ये Pons के अंदर के है Pneumotaxic सेंटर। ये Pneumotaxic सेंटर, आ, का काम होता है just to limit the inspiration, inspiration को लिमिट करता है, then slow the wave of sleep and rapid eye movement sleep. ये कंट्रोल करने वाला रीजन ये है। यहाँ पर होते हैं न्यूरॉन्स जो कंट्रोल करते हैं ये पूरे प्रोसेस को, या, uh, it has a limit of inspiration. This is called as the pneumotaxic centre. कहाँ है ये? Inside the pons. Then next जो है और लास्ट वाला जो है सेंटर जो कंट्रोल करता है ऑटोनोमिक ब्रीदिंग को, वो है Apneustic सेंटर, जो कि बिल्कुल एंटागोनिस्टिक होता है Pneumotaxic. Pneumotaxic सेंटर के बिल्कुल ये अपोजिट में काम करता है, यानी ये है Pneumotaxic और ये है वो सेंटर। अब ये कहाँ पर है? देखो Pons के है बिल्कुल नीचे की तरफ यहाँ पर है, जहाँ medulla स्टार्ट होने वाला बिल्कुल उसके पहले यहाँ पर होता है। This is the apneustic centre, जो बिल्कुल एंटागोनिस्टिक काम करता है टू the न्यूमोट। एंटागोनिस्टिक मतलब जो काम यहाँ पर Pneumotaxic कर रहा था वो बिल्कुल उसका उल्टा काम करेगा यहाँ पर। This is, this are the, uh, centres जो कंट्रोल करने वाले हैं, रेगुलेट करने वाले हैं ब्रीदिंग मैकेनिज्म को। Then during inspiration जब लंग्स एक्सपांड होते हैं, ओके, जब लंग्स एक्सपांड होते हैं to a critical point, just see, जब एक क्रिटिकल पॉइंट होता है, let's see here, lungs में जब हवा भरे जा रही है, यहाँ पे इंस्पिरेशन जब कर रहे हैं आप, एक लिमिट होती है, इंस्पिरेशन के बाद हवा जितनी आनी थी उतनी लंग्स पूरे इन्फ्लेट यानी बाहर की तरफ लंग्स खुल रहे हैं। ये एक लिमिट होती है। लिमिट के बाद जैसे इंस्पिरेशन हो जाता है तो वो लंग्स की एक कैपेसिटी जहाँ कंप्लीट हो जाती है वहां पर कुछ, अ, पॉइंट, जिसे हम पॉइंट को कहते हैं क्रिटिकल पॉइंट, क्रिटिकल पॉइंट में जैसे ही वो चला जाता है, एक्सपांड हो गया, अब इससे ज्यादा नहीं होगा, तो वहां पर लंग्स में प्रेजेंट कुछ रिसेप्टर्स होते हैं जिसे कहते हैं स्ट्रेच रिसेप्टर, वो स्टिमुलेट हो जाते हैं। क्या होगा यहाँ पर, जैसी हवा एक लिमिट तक हम इंस्पायर कर रहे हैं वो क्रिटिकल पॉइंट पे, वहाँ रिसेप्टर्स स्ट्रेच हो जाते हैं, वो स्टिमुलेट होते ही यानी एक्टिवेट होते ही, स्टिमुलेट का मतलब एक्टिवेट होती है, वहां से एक मैसेज जनरेट किया जाता है, इसे हम इंपल्स कहते हैं। वो इंपल्स को लेकर जाया जाता है एक नर्व जिसका नाम है वेगस नर्व। जस्ट सी, या you can see here, this is the vagus nerve.
ये यहाँ से कहाँ जा रहा, रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी लंग्स से, ये कहाँ से लाया जा रहा है, लंग्स से। ये जैसी एक्सपांशन का काम पूरा प्रोसेस कंप्लीट हुआ तो ये मैसेज जाता है कि आप ज़्यादा एक्सपांड नहीं कर सकते, यहाँ आ गए यहाँ पर, ओके, उसके रेस्पिरेटरी सेंटर पे आ गए यहाँ पर। यहाँ आने के बाद मैसेज जैसे ही यहाँ आ जाता है, कहाँ से आया, with the help of a vagus nerve, वो मैसेज जाता है to the expiratory centre. Expiration कराना है क्योंकि मैसेज पहले इंस्पिरेशन की वजह से जनरेट हुआ, इंस्पिरेशन मतलब हवा अंदर लेने के बाद ये इंपल्स जनरेट हुआ और मैसेज जाता है with the help of vagus nerve, vagus nerve से जाता है और एक्सपायरेटरी सेंटर, वो एक्सपायरेटरी वेंट्रल रीजन में प्रेजेंट है, वहाँ जाता है। वो जैसी मैसेज वहाँ जाता है इंस्पायरेटरी सेंटर से, अ, जनरेट किया हुआ, तो फौरी मैसेज यहाँ से निकलता है कि वो रिलैक्स करने का मैसेज आता है। मसल्स रिलैक्स किए जाते हैं इंस्पायरेटरी, अ, जो सेक्शन में मसल जैसे रिलैक्स होते हैं तो फौरी वो जो हवा अंदर आ गई थी, इंस्पिरेशन जो हुआ था, एक्सपायरेशन यानी मस-, लंग्स वापस अपनी जगह पर आते हैं, उनका जो हवा अंदर आ गई थी वो वापस बाहर निकलती है, जो प्रेशर वहाँ पर डेवलप हुआ था क्रिटिकल पॉइंट पे वो एक्सपांड हुए थे, वो वापस अपनी जगह पर आते हैं। और जैसे ही वापस अपनी जगह पर आते हैं तो जो मसल्स स्ट्रेच होने की वजह से, स्ट्रेच रिसेप्टर्स एक्टिवेट करने की वजह स्टिमुलेट हो गए थे, इंपल्स जनरेट होता, वहाँ पर निगेटिव इंपल्स मैसेज आता है कि अब वहाँ पर इंस्पिरेशन नहीं, अब वहाँ पर एक्सपिरेशन होता है। ये जो लंग्स अब डिफ्लेट हो गए, डिफ्लेट मतलब वहाँ से हवा अंदर से बाहर निकाल दी गई। So this condition where there is no inspiratory centre, अब यहाँ पर इंस्पिरेशन नहीं होता और यहाँ पर फिर से नया ये एक साइकिल कंप्लीट हुई, जिसे हम कहते हैं ब्रीदिंग साइकिल, ये एक ब्रीदिंग यहाँ पर कंप्लीट होती है। Then, अ, ये जो दो इवेंट हुआ, इंस्पिरेशन होने के बाद, अ, वहाँ पर रिसेप्टर का स्ट्रेच होना, इंपल्स का तैयार होना, इंपल्स वेगस नर्व से जाना, जाने के बाद वहाँ से मैसेज इंपल्स आता है कि वापस अपनी जगह पर वा-, लेकर आना है, एक्सपिरेशन करना है, हवा को निकालना है। ये जो प्रोसेस होता है this is called the Hering's reflex. Reflex क्यों यूज किया गया? Reflex is nothing but the quick autonomic involuntary जो एक्शन किया जाता है, यानी अचानक फास्ट, आपको पता भी नहीं चलता कि बॉडी के अंदर क्या मूवमेंट हो गई, उसे रिफ्लेक्स कहते हैं। ये है हेरिंग ब्रियर रिफ्लेक्स। कौन सा रिफ्लेक्स हुआ? एक्सपांड होना और वापस अपनी जगह पर आना। तो ये जो है हेरिंग ब्रियर, ये कंट्रोल करता है the depth of the breathing, कि कितनी अंदर हवा आना है, सांस कितनी नहीं लेना है, और उसके बाद जो रिदम है, अ, रिदम क्या है यहाँ पर, एक्सपिरेशन इंस्पिरेशन, एक्सपिरेशन इंस्पिरेशन, ये दोनों को कंट्रोल करने वाला प्रोसेस रिफ्लेक्स को यहाँ कहते हैं हेरिंग ब्रियर रिफ्लेक्स, ये कंट्रोल करता है।
हेरिंग ब्रियर रिफ्लेक्स की मदद से यहाँ पर, अ, लंग्स को ज़्यादा इन, ए, इन्फ्लेट होने से रोका जाता। अगर लंग्स की कैपेसिटी उससे ज़्यादा अगर उसके अंदर हवा आप ज़बरदस्ती अगर भरेंगे तो चांस है कि वो बर्स्ट हो जाए, इसलिए ये बर्स्ट होने नहीं देता। ये रिफ्लेक्स की वजह से एक लिमिट पर चला जाता, वहाँ पर जैसी लिमिट पर फूल जाते लंग्स, वहाँ पर स्ट्रेच रिसेप्टर का मैसेज चला जाता, ऊपर से जवाब आता था कि आप इसको एक्सपायरेशन करो, एक्सपायर करो, हवा बाहर निकल जाती, जिसकी वजह से लंग्स को बर्स्ट होने से बचाया जा रहा है। ये हेरिंग ब्रियर रिफ्लेक्स की मदद से किया जा रहा। Then the respiratory centre has the connection with the cerebral cortex. Already हमने स्टार्टिंग में एक टेबल के अंदर बताया कि, अ, रेस्पिरेशन Breathing का मैकेनिज्म जो होता है वो डुअल कंट्रोल है, एक तो केमिकल है और दूसरा न्यूर-, अ, नर्वस है। तो नर्वस के अंदर भी दो है, एक है वॉलेंट्री और दूसरा है इनवॉलेंट्री। और तो वॉलेंट्री वाला जो रीजन है यहाँ पर है। वॉलेंट्री वाले में हम देखते हैं कि सेरिब्रम, यानी आपको पता है this is the cerebrum, तो सेरिब्रम का जब सेक्शन कट किया जाता है तो सेक्शन के अंदर आउटर रीजन, ये आपको जो दिख रहा है डार्क कलर वाला, डार्क रीजन वाला जो दिख रहा है ना आपको, this one, ये यहाँ से यहाँ तक जो डार्क रीजन है, देखिए ये वाला dark, this dark region it is called as a cortex, ये होता है यहाँ पर कॉर्टेक्स रीजन। और उसके बाद अंदर का जो दिख रहा है आपको लाइट शेड वाला, this is called as the medulla region. तो कॉर्टेक्स में यहाँ पर कौन सा है, the cortex of a cerebrum, cortex के अंदर there are the some neurons which has the control over the voluntary. इसका कनेक्शन यहाँ पर कहाँ है, वॉलेंट्री हमारा चेंज और पैटर्न of Breathing हम खुद कर सकते हैं, वो ये रीजन के अंदर कंट्रोल है, कॉर्टेक्स के अंदर। ओके, यहाँ पर कंट्रोल किया जा रहा। Then वॉलेंट्री कंट्रोल एक प्रोटेक्टिव की तरह काम करता है। Generally it is one of the protective, uh, one of the protective mechanism. यहाँ पर हमारे, uh, अंदर अगर हम पानी में गिर गए तो इंस्पिरेशन करने से पानी अंदर लंग्स में जा सकता है, तो हम कंट्रोल कर सकते हैं एक लिमिट तक। या फिर कहीं ऐसी जगह पर आप बैठे जहाँ पर, अ, गैरेज, जैसे कि गैरेज है जहाँ पर बहुत सारा, अ, ग्या-, अ, व्हीकल से स्मोक बाहर निकल रहा है और वो गैसेस है अलग-अलग, उसमें, अ, नुकसान पहुँचाने वाले गैसेस अगर लंग्स में जा रहे हैं तो आप इंस्पिरेशन को कंट्रोल करके वो जगह से भाग सकते हैं या निकल सकते हैं। तो एक लिमिट होती है, but it has the a limit. आपको यहाँ ऑलरेडी बोलते हैं कि the voluntary होने के साथ भी but it has a, a stop करने की जो है तो एबिलिटी एक लिमिटेड होती है। क्यों? क्योंकि ब्लड के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड का, अ, एक बिल्टअप होता है वो उसको लिमिट करता है, यानी कंटिन्यू हम उसको नहीं कर सकते कि ऑक्सीजन जाना जरूरी भी होता है बॉडी के अंदर। So this is the cerebral cortex जहां पर वॉलेंट्री कंट्रोल होता है। Then इसके अलावा कुछ मॉडिफाइड रेस्पिरेटरी मूवमेंट्स होते हैं।
यानी कुछ बॉडी के अंदर रेस्पिरेटरी मूवमेंट्स होते हैं जिसकी वजह से हमारे बॉडी के कुछ एक्सप्रेशंस हमको यहाँ पर दिखते हैं। कुछ रेस्पिरेटरी मूवमेंट्स जो कि हमारे बॉडी के अंदर इमोशंस को एक्सप्रेस करने में मदद करता है। Okay, they help to control the to express the emotion and also they help to clear the air passage. अलग-अलग मूवमेंट्स होते हैं जिसकी वजह से अगर हमारे, अ, एयर पैसेज में, अ, खाते वक्त कुछ पार्टिकल चला गया या फिर कुछ हवा का या पानी का या कुछ पार्टिकल धूल का चला गया, उस वक्त हमारे बॉडी में कुछ मूवमेंट होते हैं जिसे कहते हैं हम, अ, रेस्पिरेटरी मूवमेंट। तो ये होते हैं जैसे कि रिफ्लेक्स, रिफ्लेक्सेस से किया जाएगा, कोई ऑटोनोमिक होता है। The best example one is a coughing action and second is the yawning. तो यहाँ पर आप सबको पता है कि अगर बाय मिस्टेकली अगर खाना खाते खाते अगर कुछ पार्टिकल चला गया तो हम फौरी <coughs> वी स्टार्ट टू कफ। क्यों? ये मूवमेंट जो हो रही है रेस्पिरेटरी मूवमेंट होती है, ओके, अदर रेस्पिरेटरी मूवमेंट। उसके बाद यॉनिंग, यॉनिंग करने में भी हमारे बॉडी की जो रेस्पिरेटरी मूवमेंट होती है जो, अ, हेल्प करता है हमारे बॉडी के फेशियल एक्सप्रेशंस को या हमारे इमोशंस को बताने में यहाँ पर। So this are nothing but the, uh, some respiratory movements. Okay, यहाँ पर ही हमारा, uh, respiratory movement हुआ। Now we are going to focus और put a light on a respiratory disorders. अलग-अलग Respiratory Disorders है ह्यूमन बॉडी के अंदर, अलग-अलग, uh, इससे हम डिस्कस करेंगे। The number one respiratory disorder जिसे एम्फिसेमा कहते हैं। देखिए यहाँ पर हम कैसा देखने वाले, एक तो हम देखने वाले डिसऑर्डर का नाम क्या है, ओके, डिसऑर्डर का नाम क्या है, उसके बाद हम उसका सिम्टम्स क्या होते हैं, फिर उसका किस वजह से ये कॉज, ये बीमारी, ये डिसऑर्डर होती है, अगर होती है तो उसका ट्रीटमेंट क्या होना। हर एक डिसीज को हम ये टेबल के हिसाब से चेक करेंगे। So let's see, the number one is emphysema. The emphysema एक ऐसी डिसीज है जिसके सिम्टम्स हम देखेंगे। There is a breakdown of alveoli. Alveoli आपको सबको पता है, अगर आपको नहीं पता है तो हमारा प्रीवियस वीडियो जिसमें हमने Human Respiratory System में डिटेल बताया कि एल्वियोलाई किसे कहते हैं और कैसा होता है, आप देख लीजिए। And then next the shortness of breath, उसको सांस लेने में, ब्रीदिंग में शॉर्ट यानी तकलीफ होती है, पूरी तरह से नहीं ले पाता। This are the two symptoms, breakdown of alveoli and shortness of breath. Then क्यों होता है एम्फिसेमा? होने के रीजन है एक तो कंटिन्यूस बहुत ज्यादा स्मोकिंग करना, या फिर ऐसी जगह जहां पर पॉल्यूटेड एयर है वो अंदर इनहेल करने के बाद ये कंडीशन होती है, breakdown of alveoli and shortness of breath. अगर ऐसी कंडीशन हो रही है तब उसका ट्रीटमेंट करना है। तो एक तो अगर आप स्मोकिंग कर रहे हैं तो स्मोकिंग को छोड़ दीजिए, क्विट the smoking. Then ऐसी जगह अब है जहां पर बहुत ज़्यादा पोल्यूशन वाला जोन है, गैरेज है या ब्रिक फैक्ट्री है या कोई बड़ी इंडस्ट्रियल है जहां पर बहुत ज़्यादा गैस रिलीज किया जा रहा है, ऐसी जगह से आपने जाने से बचना चाहिए, उस जगह पर मत जाइए।
नेक्स्ट थर्ड ट्रीटमेंट है कि अगर बहुत ज़्यादा अगर आपको शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ हो रहा है तो यहाँ पर आपको ऑक्सीजन सिलेंडर या ऑक्सीलेंडर में जो ऑक्सीजन होता है उसका यूज़ करना पड़ेगा ताकि आपको आराम मिल सके। सो ये हुआ पहला डिसीज जिसका नाम है emphysema. Now let's see the second one is a chronic bronchitis. ये क्रॉनिक ब्रोंकिटिस के सिम्टम्स क्या है? क्रॉनिक ब्रोंकिटिस के अंदर देखते हैं कि there is a coughing and shortness of breath. यहाँ पर कंटिन्यूस इस पेशेंट को खांसी आती है, कफ होता है और सांस लेने में उसको तकलीफ होती है। Then next is the cause of a chronic bronchitis. उसकी वजह भी वही है, एक तो आप कंटिन्यूस स्मोकिंग करते हैं या फिर ऐसी जगह पर आप चले गए जहाँ पर एयर बहुत पॉल्यूटेड है और वो इनहेल करने में आ गए, तब यहाँ पर ब्रोंकिटिस यानी इन्फ्लेमेशन इन ब्रोंकाई के चांसेस होते हैं। Then the treatment of chronic bronchitis is quit the smoking. अगर स्मोकिंग करते हैं, उसकी आदत है तो आपको स्मोकिंग छोड़ना पड़ेगी। ऐसी जगह बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड एरिया है तो वहाँ पर मत जाइए। And always if possible move to the warmer area. अगर आप ठंड इलाके में बहुत ज़्यादा वहाँ पर बर्फ़ है या वो ठंडी जगह है तो उस जगह को छोड़कर वहाँ से आप सूखे या ड्रायर क्लाइमेट पर मूव करिए। ये है क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस। उसके बाद हम देखते हैं कि क्रॉनिक से अगर और ज़्यादा सीवियर होता है, एक्यूट ब्रोंकाइटिस होता है, तब उसके सिम्टम्स क्या होते हैं। एक्यूट ब्रोंकाइटिस के अंदर the symptoms they are inflammation of bronchi. Bronchus के अंदर इन्फ्लेमेशन हो रहा है जिसकी वजह से उसको सांस लेने में शॉर्टनेस होती है, ब्रीथ नहीं ले पाता ठीक से। बाद में खांसी के साथ पीला बलगम जिसे हम कहते हैं म्यूकस that yellow बाहर निकलता है, स्पुटम बाहर निकलता है। अब ये होने की रीजन एक्यूट क्यों होता है? Again the reason the some biological agent जैसे कि वायरस और बैक्टीरिया। यहाँ पर वायरस से भी ये एक्यूट ब्रोंकाइटिस होने के चांसेस है और एक बैक्टीरिया से भी होने के चांसेस है। ट्रीटमेंट अगर ऐसे अगर वो डिपेंड करता है कि बैक्टीरियल है या वायरल है। अगर वो बैक्टीरियल है तब वहाँ पर एंटीबायोटिक यूज़ करना चाहिए, प्लस कुछ कफ मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए and also use the vaporiser, यानी गर्म पानी में वो उसको आ, कोई और दवा डालकर वो उसकी भाप लेना चाहिए जिसे वेपराइजर कहते हैं। ये हो गया एक्यूट ब्रोंकाइटिस और उसका treatment. Next disease is a sinusitis. अब साइनोसिटिस के सिम्टम्स क्या है? The sinusitis show the inflammation in sinuses. Sinuses किसे कहेंगे? जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की जो खाली जगह है उसे हम साइनस कहते हैं, जिसके अंदर सूजन आ जाती है, इन्फ्लेमेशन हो जाता है, प्लस वहां बहुत ज्यादा म्यूकस सिक्रीशन होता है। ये हो गया सिम्टम। Then उसकी वजह क्या है यहाँ पर? Again the viruses and bacteria, viruses और बैक्टीरिया की वजह से यहाँ पर होता है। ट्रीटमेंट क्या करेंगे? अगर वो बैक्टीरियल है, अगेन अगर वो बैक्टीरियल है तो यहाँ पर take antibiotic and take decongestants. अभी नाक जब बंद हो जाती है ना, नेजल कैविटी साइनस है, अगर ये बंद हो जाती है तो वहाँ पर इसके अलग-अलग स्प्रे आते हैं, नेजोवियन, नेजो स्प्रे, ये, ये यूज़ करना चाहिए जो कि नाक को बंद नाक को खोलते हैं। And plus use the vaporiser. अब दोनों में भी आप देखेंगे यहाँ पर बैक्टीरिया के ट्रीटमेंट को दिया गया वायर, क्योंकि ये जो ट्रीटमेंट है ये bacterial antibiotic is taken against the bacterial infection, not against the viral. Viral infection है तो वहाँ पर जनरली वायरल इन्फेक्शन ऐसा है कि अगर आप ट्रीटमेंट करते भी है तो सेवन टू एट डेज वो अपना ड्यूरेशन कंप्लीट करता ही है, सो इसलिए यहाँ पर उसको यूज किया गया। Then next, uh, disorder of respiratory is a laryngitis. Larynx के अंदर यह इन्फ्लेमेशन होता है। So what are the symptoms? Symptoms are nothing but the inflammation of larynx. उसके बाद वोकल कॉर्ड। अब देखो लैरिंग्स का स्ट्रक्चर भी हमने ऑलरेडी, uh, ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम का जो चैप्टर है या वीडियो है हमारा उसके अंदर ऑलरेडी है, डिटेल है। आप लैरिंग्स का देखिए स्ट्रक्चर कैसा बताया गया। उसके अंदर वोकल कॉर्ड्स होते हैं जिसकी वजह से आवाज़ बनती है, आवाज़ प्रोड्यूस होती है। सोर थ्रोट, गले में खिचखिच होती है, आवाज़ बदल जाती है, hoarseness of voice, plus mucus वहाँ बनना शुरू होता है और आपको खांसी आना शुरू होती है। ये सिम्टम्स हैं लैरिंजाइटिस के। अब इसकी होने का रीजन क्या है? Again the viruses and bacteria. ये वायरस और बैक्टीरिया की वजह से ये इन्फेक्शन होता है। फिर इसका ट्रीटमेंट वही है, अगर आपको बैक्टीरियल है तो एंटीबायोटिक लीजिए, कफ मेडिसिन लीजिए, और अगर वोकल कॉर्ड सोर थ्रोट हो रहा है तो आपको रेस्ट लेना चाहिए। अक्सर अगर आप कंटिन्यूस बात करने से अगर आपको आवाज़ में तक, बात करने में तकलीफ हो रही है तो you have to take the voice rest and avoid, uh, smoke वगैरह जो है, ऐसी जगह जहाँ पर आपको उससे गले में तकलीफ होती है या जिसके सूंघने से आपको बेचैनी होती है, वो जगह से आपने बचना चाहिए। Next, uh, disorder of respiratory system is a pneumonia. Pneumonia अभी तो आज पेंडेमिक में आप सब बहुत ज़्यादा कॉमन हो गए यहाँ पर कि निमोनिया वर्ड से बहुत ज़्यादा फेमिलियर हो गए। तो इसके सिम्टम्स क्या है? निमोनिया के सिम्टम्स होते हैं the inflammation of the lungs. अब देखो यहाँ पर अब तक हमने अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम देखी, अब यहाँ पर लोअर रेस्पिरेटरी में जा रहे हैं हम, जहाँ पर लंग्स के अंदर, अम, हल्का से लेकर सीवियर, माइल्ड से सीवियर यहाँ पर हमको इन्फ्लामेशन देखने को मिलता है। पेशेंट के अंदर, अम, cough as well as the fever, उसको टेम्परेचर भी आता है, खांसी आती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, म्यूकस बनने की वजह से रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में पूरी तरह से इनहेल और एक्सहेल नहीं कर पाता, breathing of, uh, shortness of breathing होती है, उसको ठंडी बजती है, उसको पसीना आता है, स्वेटिंग होती है, चेस्ट पेन होता है और खांसी के साथ ब्लड भी यहाँ पर म्यूकस के साथ बाहर निकलना शुरू होता है। ये निमोनिया के सिम्टम्स हैं। अब निमोनिया होने का रीजन यहाँ again the same biological agents जैसे कि बैक्टीरिया एंड अ वायरस।
ये यहाँ पर रीजन है निमोनिया की भी। तो what will be the treatment? Treatment is here, if, uh, अगर ये बैक्टीरिया है तो just we have to take the, ये directly have to consult the physician immediately. आप डॉक्टर के पास जाइए, फिजिशियन जो एक्सपर्ट होता है वो आपको एंटीबायोटिक देगा, आपको, अ, कफ मेडिसिन देगा, and again you have to stay warm. ठंड इलाके से या ठंडी चीज़ों से आपने वहाँ बचना चाहिए। ये होगा pneumonia disorder, symptoms, cause and treatment. The next disorder is asthma. Asthma के अंदर सिम्टम्स ये होते हैं कि the person और the patient has a constriction of bronchiole. देखो लंग्स के अंदर जो फाइनल ब्रांचेस ब्रांकियोल्स होते हैं वहां पर वो ब्रांकियोल्स दब जाते हैं, कॉन्स्ट्रिक्ट होते हैं, सिकुड़ जाते हैं। प्लस वहां पर म्यूकस से भर जाता है, पूरे ब्रोंकियोल के अंदर म्यूकस हो जाता है। और पीरियोडिक वीजिंग, मतलब आप, आप जब सांस ले तो आप वहां पर आपकी सांस लेते हो तो वहां पर आवाज सुनाई देती है, जैसे कि कोई विंड, विंड ब्लो हो रही है या कोई विस्लिंग कर रहा है, और यहाँ पर सांस लेने में उसको तकलीफ होती है, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग। इसको अस्थमा होने का रीजन यहाँ पर है the allergy to the pollen. ये एक एलर्जिक होता है, किसी पोलन ग्रेन्स की वजह से अंदर इनहेल हो गए या फिर कुछ खाने में आ गया, कुछ फूड्स होते हैं जो सब, अ, यानी, अ, they are having the allergic reaction, या कुछ फूड के अंदर मिलाए अलग-अलग केमिकल्स होते हैं, या टेस्ट के लिए होते हैं, या रंग के लिए होते हैं, या फिर घर में जो बिल्ली, डॉग, कैट या जो पेट्स होते हैं उनके बाल के पार्टिकल्स भी अगर इनहेल हो गए तो वहाँ पर अस्थमेटिक अटैक, अ, अटैक आता है, अस्थमेटिक, अ, हमको चेंजेस बॉडी के अंदर देखने को मिलती है। तब ऐसे में अगर कंडीशन है तो what will be the treatment? ऐसे पर्सन को the treatment is use of inhalant. जैसे स्प्रे होता है ना, आपने अक्सर देखे होंगे कि बहुत सारे, अ, वीडियोस के अंदर स्प्रे मारते हैं अस्थमेटिक पेशेंट जो यूज करते हैं, एक उसका यूज करना है जिसके वजह से जो पैसेज इनका म्यूकस से ब्लॉक हो गया, सांस ले नहीं पा रहे, वो लेते हैं। और जिससे उनको एलर्जी है, जैसे कि वो पोलन हो या कुछ खाने का हो या खाने में मिले हुए कुछ केमिकल्स हो या जानवर के कोई बाल वगैरह हो, उससे उन्होंने बचना चाहिए। यही इनका ट्रीटमेंट है। Then the last disorder, respiratory disorder is a occupational respiratory disorder. अब ऑक्यूपेशनल क्यों कहा कि यहाँ पर देखा गया कि कुछ लोग जैसे कि कोई गिरनी चलाने, आटे की गिरनी होती है, कुछ, अ, मैन्युफैक्चरिंग होता है, आ, कुछ फर्श वगैरह, फर्श घसने का या टाइल्स बनाने का होता है, या फिर कुछ जो तो एस्बेस्टोस के कंपनी में होते हैं या सिलिका के जगह, तो ये कंटिन्यूसली वहाँ काम करते हैं, वहाँ के पार्टिकल बॉडी के अंदर, लंग्स के अंदर इनहेल इनहेल होने से उनको एक डिसऑर्डर होता है, उसे कहते हैं ऑक्यूपेशनल डिसऑर्डर। इनका ऑक्यूपेशन कारोबार की वजह से हुआ। सो ऑक्यूपेशनल डिसऑर्डर में there are the two here, one is the silicosis and second is the asbestosis.
ये सिलिकोसिस और एस्बेस्टोसिस के सिम्टम्स क्या हैं? यहाँ पर भी इन्फ्लेमेशन, फाइब्रोसिस, लंग्स का डैमेज होना, यानी इन्फ्लेमेशन होना, फाइब्रोसिस एंड लंग डैमेज के चांसेस होते हैं। देन होने की वजह होती है वही कंटिन्यूस कई अरसों से, कई सालों से एक जगह काम कर रहे हैं, वही पार्टिकल का एक्सपोजर, डस्ट हो, सिलिका का डस्ट हो या एस्बेस्टॉस का हो, वो बार-बार अंदर आने की वजह से यहाँ पर ये बीमारी या डिसऑर्डर में ये इन्वॉल्व हो जाते हैं। इसका ट्रीटमेंट क्या है फिर? The treatment is just to avoid to take the protective mask. आजकल हम लोग बहुत पेंडेमिक में मास्क पहनना कंपलसरी कर दिया गया है, प्रिकॉशनरी मेजर्स है, तो वैसे ही वहाँ पर अपने कारोबार में मास्क का यूज़ करना चाहिए और अलग-अलग वहाँ पर, अ, जो गियर्स होते हैं ड्यूरिंग द वर्क उसका यूज़ करना चाहिए। यही प्रिवेंशन है यहाँ पर जो उस बीमारी से बचाया जा सकता है। Okay, then next the artificial ventilation. What is artificial ventilation? अब वेंटिलेशन और आर्टिफिशियल, अब आर्टिफिशियल मतलब आपके समझ में आया कि यहाँ पर, अ, देयर इज समथिंग जो कि नेचुरल नहीं रहेगा, तो it is also called as the artificial respiration, यानी रिस्पायरेशन जो हम नेचुरली खुद कर रहे हैं तो यहाँ पर उसको आर्टिफिशियली कराया जाता। एक ऐसा मेथड जहाँ पर ब्रीदिंग को इंड्यूस कर जबरदस्ती, यानी वो नहीं खुद कर पा रहा है, खुद नहीं कर पा रहा तो उसको कराया जाता, उसे कहते हैं इंड्यूस्ड ब्रीदिंग। जब कोई नेचुरल प्रोसेस, नेचुरल रिस्पायरेशन नहीं कर पाता, स्टॉप हो जाता है, सीज्ड होता है, सीज मतलब रिस्पायरेशन ब्रीदिंग नहीं कर पा रहा है, उस कंडीशन में उस इंडिविजुअल को बचाने के लिए इस टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है जिसे हम कहते हैं आर्टिफिशियल रिस्पायरेशन। अगर ये कोई सेकेंड पर्सन अगर करता है उसको मरने से बचाया जा सकता है। या फिर ये कैसी कंडीशन हो रहा है, जब वो पानी में डूब रहा है या फिर, अ, सांस नहीं ले पा रहा है या ऑक्सीजन की कमी की वजह से एकदम घुट रहा है, सफोकेशन हो रहा है या इलेक्ट्रिक शॉक लगा एक्सेट्रा, किसी भी इवेंट में वो अगर ब्रीदिंग नहीं कर पा रहा है तब वहां पर ये आर्टिफिशियल रिस्पायरेशन वहां पर ये उसको बचाने के लिए जरूरी होता है। यानी this is one of the method to prevent the death. Then इस, अ, आर्टिफिशियल वेंटिलेशन में वे-, अ, दो स्टेप में कंप्लीट किया जाता है। एक तो, अ, establish and maintaining open air passage from upper respiratory tract to the lung, यानी वो इंडिविजुअल जो रिस्पायर नहीं कर पा रहा तो उसको ऊपर से यानी, अ, मुंह से उसका जो एयर पैसेज ब्लॉक हुआ किसी वजह से भी हुआ, उसको हवा से ल-, अपर रेस्पिरेटरी से लंग्स तक के रास्ते को खोलना चाहिए। ये पहला काम है, establishing and maintaining the open air passage. दूसरा है फोर्सली फोर्सली वहां पर मुंह लगाकर मुंह से उसको मैकेनिकल जबरदस्ती, अ, उसको रिस्पायर किया जाएगा, या फिर मशीन्स का या मैकेनिकल वेंटिलेटर, जैसे कि, अ, वेंटिलेटर मशीन्स का यूज किया जाता है। आज हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा, अ, रिस्पायर नहीं कर पा रहे कोविड पेशेंट, तो उनको वेंटिलेटर, वो खुद नहीं रिस्पायर कर पा रहे तो एक मशीन की मदद से किया जाता है जिसे कहते हैं वेंटिलेटर। सो वेंटिलेटर्स क्या होते हैं? Ventilators are nothing but the supports the breathing. एक ऐसी मशीन जो कि आप, आप सबको पता है, मशीन आप सबने देखी होंगे, this is the ventilator machine. ये वेंटिलेटर मशीन की हेल्प से उस इंडिविजुअल को सपोर्ट मिलता है, वो ब्रीदिंग नहीं कर पा रहा तो करता है। और इसको जनरली यूज किया जाता है ड्यूरिंग द सर्जरी। सर्जरी कर पेशेंट अगर वो खुद नहीं कर पा तो ये फिर है during the treatment of the serious lung disorders, lungs के कुछ डिसऑर्डर्स होते हैं वहां पर उसको यूज किया जाता है। Then it is also use during the, uh, दूसरे जो कंडीशन की अगर कोई शख्स ब्रीदिंग नहीं कर पा रहा किसी वजह से, ब्रीदिंग फेल्स ब्रीदिंग, तब वहां पर इस वेंटिलेटर का यूज किया जाता है। जनरली इसको हॉस्पिटल्स में यूज किया जाता है, घरों में तो नहीं होते क्योंकि हॉस्पिटल में ज़्यादा यूज, क्योंकि एक लाइफ सपोर्टिंग सिस्टम वाला ये यहाँ पार्ट होता है। वेंटिलेटर्स, uh, डू द फॉलोइंग, ये काम क्या करते हैं, क्या काम करते हैं यहाँ पर ventilator? Ventilators, uh, uh, they get oxygen into the lungs. Lungs के अंदर ये ऑक्सीजन को, क्योंकि लंग, ऑक्सीजन अगर लंग्स लेंगे तभी वो ब्लड के जरिए से पूरे बॉडी को पहुंचाया जाता, तो लंग्स में ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करते हैं। The first work is here, they give the oxygen to the lungs. Then second, they remove the carbon dioxide from the lungs. ये भी बहुत जरूरी है, ऑक्सीजन लाना और कार्बन डाइऑक्साइड को वापस बाहर फेंकना, ये दूसरा काम इंपॉर्टेंट काम कर रहे हैं। देन जो ये दोनों कर रहा है, इसका मतलब it helps the patient to breathe. यहाँ patient inhale exhale, inhale exhale breathe कर रहा है। So this is all about our chapter और the short video that is the regulation of breathing and some respiratory disorder. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please don't forget to subscribe. Subscription वाला बटन आप दबाइए और साथ ही वहां पर एक बेल आइकॉन होता है उसको भी दबाइए। So thank you very much for giving your time.